हाय एंड welcome, मैं हूं प्रीति। आज मैं बात करूंगी ऐसे लोगों के बारे में जिनके ऊपर आपको कभी भी ट्रस्ट नहीं करना चाहिए। ऐसे लोग जो आपको कभी भी धोखा दे सकते हैं, ऐसे कौन से लोग हैं, इन्हीं के बारे में बात करूंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं। ऐसा कोई इंसान जो बहुत ज़्यादा झूठ बोलता हो, जो हर बात बात पर झूठ बोलता हो, जिसकी फितरत ही झूठ बोलने की हो, जिसकी 80% बातें जो है वो झूठी होती हैं। अगर हमारे आसपास ऐसा कोई इंसान होता है तो हमें थोड़ा आइडिया तो लग ही जाता है, हम उसके झूठ को थोड़ा तो पकड़ ही लेते हैं या फिर हमें समझ में आ जाता है कि ये पर्सन जो है वो झूठा है। तो ऐसे लोगों के ऊपर आपको ट्रस्ट नहीं करना है, क्योंकि ऐसे लोग जो होते हैं वो अपने स्टेटमेंट से बार-बार बदलते रहते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ अपना फ़ायदा देखते हैं, ये बातों को घुमा फिरा कर करते हैं, ये आपके सामने कुछ कहते हैं, दूसरों के सामने कुछ कहते हैं, ये वही बातें करते हैं जो सामने वाला सुनना चाहता है। ऐसे लोग सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए ही काम करते हैं। ऐसे लोगों से आपको अलर्ट रहना है। ऐसे लोग कभी भी कहीं पर भी मौका पड़ने पर आपको चीट ज़रूर कर सकते हैं, तो ऐसे लोगों से अलर्ट रहना ज़रूरी है। इनके ऊपर ट्रस्ट आपको बिल्कुल नहीं करना है। ऐसा कोई इंसान जो आपको किसी काम को करने के लिए या फिर ना करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशराइज़ कर रहा है, अगर वो ये कह रहा है कि आप इस काम को करो, इसमें आपका बहुत फ़ायदा है, या फिर इस काम को आप मत करो, इसमें आपका बहुत नुकसान है, तो आप ये समझिए कि उसका उसमें ज़रूर कोई ना कोई फ़ायदा है। क्योंकि जो जेन्युइन पर्सन होते हैं वो कभी भी किसी के ऊपर किसी भी तरह का प्रेशर नहीं डालते हैं, वो सिर्फ अपनी एडवाइस देते हैं। अगर आपके ऊपर कोई प्रेशर डाल रहा है किसी भी चीज़ को करने के लिए, तो फिर आप ये समझ जाइए कि वो पर्सन जो है वो आपको चीट कर रहा है। क्योंकि हमारे घर वालों के अलावा और किसी को हमारी इतनी फ़िक्र नहीं होती है। अगर कोई आपके लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न है, कोई आपके बारे में बहुत सोच रहा है, ऐसा वो दिखा रहा है, तो उसे आपकी नहीं पड़ी है, उसे अपनी पड़ी है, वो अपने लिए आपको यूटिलाइज़ कर रहा है। ऐसे लोगों से आप बच कर के रहिए, ऐसे लोगों से आप अलर्ट रहिए। ऐसे लोग आपको कभी भी कहीं पर भी धोखा दे सकते हैं। ऐसे लोगों की नीयत जो है वो साफ़ नहीं होती है। ऐसा कोई जो आपसे बात करते वक्त आपसे आई कांटेक्ट नहीं रखता है, या फिर उसका ध्यान कहीं और रहता है, वो कहीं और देख रहा होता है, या फिर उसको आपसे बात करने में ज़्यादा इंटरेस्ट शो नहीं कर रहा है, उसका इंटरेस्ट ज़्यादा नहीं है आपसे बात करने में, या फिर वो जो कह रहा है उसमें उसका कॉन्फिडेंस जो है वो ज़्यादा नज़र नहीं आ रहा है, तो ऐसे में ज़्यादा चांस होता है कि ऐसा पर्सन जो है वो लॉयल नहीं है। ऐसे लोग जो अपने बारे में ज़्यादा बात नहीं करते हैं, जो अपने बारे में कुछ भी किसी को नहीं बताते हैं, ऐसे लोग जो दूसरों में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, जो दूसरों के बारे में तो सारी चीज़ें जानना चाहेंगे बट अपने बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताते हैं, अपनी सारी चीज़ों को सीक्रेट रखते हैं। ऐसे लोग जो अपनी चीज़ों को किसी से भी शेयर नहीं करते हैं बट दूसरों की चीज़ों को वो जानने में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं, ऐसे लोग जो हैं इनका दिल जो है वो साफ़ नहीं होता है, इनकी नीयत जो है वो गड़बड़ होती है। तो ऐसे लोगों पर भी आप ट्रस्ट बिल्कुल ना करें, क्योंकि ऐसे लोग जो हैं जब भी कभी इन्हें मौका मिलेगा वो आपको चीट ज़रूर कर सकते हैं।
ऐसा कोई इंसान जो मतलब पड़ने पर आपको याद करता है, जो जब उसे कोई ज़रूरत होती है तब वो आपके पास आता है, आपसे अच्छी अच्छी बातें करता है, आपकी तारीफ़ करता है, आपका हाल चाल पूछता है, आपसे अपना काम निकलवाता है और फिर आपको भूल जाता है। जब उसे कोई ज़रूरत होती है तभी वो आपको याद करता है और ज़रूरत निकलने के बाद वो आपको पहचानता भी नहीं है या फिर वो आपको एक तरीके से अवॉइड करता है। ऐसे लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होते हैं। उन्हें ये बिल्कुल भी गलत नहीं लगता है कि वो किसी को चीट कर रहे हैं। उन्हें ये लगता है कि वो सिर्फ अपने बारे में सोच रहे हैं। अपने बारे में सोचना उन्हें बुरा नहीं लगता है। अपने बारे में सोचना ठीक है, बट किसी को सिर्फ तभी याद करना जब कोई काम पड़े और इसके बाद उसे पूरी तरीके से अवॉइड करना, ऐसे लोग जो हैं वो चीटर होते हैं। तो ऐसे लोगों से भी आपको बच कर रहना चाहिए। ऐसे लोग कभी भी आपको कहीं पर भी धोखा दे सकते हैं। ऐसा कोई जो आपको बहुत ज़्यादा वैल्यू नहीं देता है, ऐसा कोई जिसकी लाइफ में आप बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं रखते हैं। भले ही आप उसे अपनी लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंस देते हैं, भले ही वो आपके लिए बहुत ही ख़ास हो, बट वो पर्सन आपको उतनी इंपॉर्टेंस नहीं देता है या आप उसके लिए उतने ख़ास नहीं हैं। ऐसे लोग जो हैं वो भी अपने ज़रूरत के लिए आपको चीट कर सकते हैं। तो ऐसे लोगों से भी आपको अलर्ट ज़रूर रहना है। ऐसे लोगों पर भी आपको बहुत ज़्यादा ट्रस्ट नहीं करना है और ना ही आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देना है उन्हें अपनी लाइफ में, नहीं तो आप बार बार ही उनसे धोखा खाते रहेंगे और वो बार बार आपका फ़ायदा उठाते रहेंगे। ऐसा कोई जो बोलता कुछ है और करता कुछ है, जो बहुत बड़ी बड़ी बातें करता है लेकिन करता कुछ भी नहीं है, उसके एक्शन और उसकी बातें बिल्कुल भी मैच नहीं करती हैं। ऐसा कोई जो दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए बड़ी बड़ी बातें करता है, दूसरों के ट्रस्ट को जीतने के लिए बड़ी बड़ी बातें करता है, ऐसे लोगों पर भी आप ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं। ऐसे लोग भी आपको कभी भी कहीं पर भी चीट कर सकते हैं। ऐसे लोगों से भी आप अलर्ट रहिए, ऐसे लोगों पर आप ट्रस्ट बिल्कुल ना करिए। आज के टाइम पे किसी को पहचानना थोड़ा सा मुश्किल हो गया है। कौन कैसा है ये बताना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि लोग जैसे दिखते हैं वैसे होते नहीं हैं। लोग अंदर से कुछ और होते हैं, बाहर से कुछ और होते हैं। जैसे वो अपने आप को एक्सप्रेस करते हैं वैसे वो होते नहीं हैं। तो ऐसे में थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है दूसरों को पहचानना, दूसरों को रिकॉग्नाइज़ करना। बट अगर हम थोड़ा सा कॉन्शियस रहते हैं, थोड़ा सा हम अलर्ट रहते हैं, तो ऐसे में फिर बहुत कम चांस होता है धोखा खाने का। तो इन सारी चीज़ों का आप ध्यान रखिए और अपने आप को थोड़ा सा कॉन्शियस रखिए, थोड़ा सा अलर्ट रहिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में। अगर आपने चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और लाइक भी कर दीजिए। Bye bye.